Welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है NVS Non Teaching Post के लिए एग्ज़ाम के लिए अभी एग्ज़ाम्स चल रहे हैं। आज है 10 मार्च 2022, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर अभी अभी कुछ देर पहले ही छूटा है। तो स्टूडेंट्स के द्वारा व्हाट्सएप पर मुझे क्वेश्चन भेजे गए थे कि सर इस टाइप के क्वेश्चन आए हैं, अगर आपको भी कोई क्वेश्चन याद है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। अगर आपको लगता है ये नहीं आया था, ये वाला आया था, तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सभी के सभी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हैं। तो फ्रेंड्स देखते हैं हिंदी, जी के, इंग्लिश और कंप्यूटर के क्वेश्चंस को, उन सभी प्रश्नों को देखेंगे जो कि आज एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें, अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं NVS की, Navodaya Vidyalaya Samiti non teaching various post की, या फिर आप आ, किसी अदर एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। NVS का तो प्रत्येक स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब ही कर ले, क्योंकि उनको तो बहुत बड़ा बेनिफिट यहाँ पर मिलने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अंत तक देखिएगा, क्योंकि आपको बहुत कुछ इसमें देखने को मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को और देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। क्लियर है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज अब आ चुका हूं मैं अपने क्वेश्चन पर। सबसे पहले हिंदी से स्टार्ट करते हैं और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को थोड़ा सा रीड आउट करेंगे, उसके बाद देंगे इसका आंसर। क्लियर है फ्रेंड्स, चलिए लगाइए, आप लोग सभी लोग आंसर लगाइएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, मैं अपने आप वस्त्र साफ कर लेता हूँ, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? बताइए भाई। मैं अपने आप वस्त्र साफ कर लेता हूँ, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? सभी लोग आंसर देंगे। ऑप्शन है प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक या संबंधवाचक। देखिए संबंधवाचक की बात करें तो इसमें यूज किया जाता है का, की, के, रा, री, रे, ना, नी, ने, इस तरीके से यूज किया जा सकता है। प्रश्नवाचक की बात करें तो कोई प्रश्न पूछेगा कब, क्यों, इस तरीके से, किसे, ये आपसे पूछा जाता है। निश्चयवाचक में कोई निश्चितता का दर्पण का कराएगा, निश्चितता को बताएगा। और निजवाचक की बात करें तो स्वयं की बात करेगा। किसकी बात करेगा दोस्तों? स्वयं। मैं अपने आप, अपने आप क्या हो गया? अपने आप हो गया इसमें स्वयं। तो इसमें अपने आप, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? तो इस वाक्य में आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पर जाएगा, यानी कि इसमें निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निर्वजा, निजवाचक सर्वनाम। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है विलोम शब्द बताइए। लगाइए भैया आंसर और बताइए विलोम शब्द क्या होगा।
कौन कौन स्टूडेंट इसका आंसर लगा पाएंगे देखते हैं। उद्घाटन का विलोम क्या है? उद्घाटन बोलें या उद्घाटन बोलें, इसका विलोम क्या होगा? प्रसारण का मतलब होता है प्रसारित कर देना, गुप्त का मतलब कोई चीज़ गुप्त है, समापन का मतलब अंत कर देना और समर्पित का मतलब किसी चीज़ के लिए समर्पण कर देना। तो उद्घाटन का मतलब होता है प्रारंभ। क्या होता है? प्रारंभ। और यहाँ पर समापन का मतलब होता है एक तरीके से अंत। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स, अगर आपको समझ में आ गया हो तो बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, दीठी का तत्सम क्या होगा? लगाइए भैया आंसर, दीठी का तत्सम क्या होगा? सभी लोग आंसर लगाएंगे। दीठी का तत्सम क्या होगा? तो देखिए दृष्टि, दृष्टि, दिष्ट, दष्ट। तो देखिए ये वाला जो है इसको बोलते हैं द्र, ऐसे लिखेंगे इसको दृष्टि, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ देखें तो ये द्र आ रहा है तो ये वाला रा नहीं आता, गलत हो गया। दृष्टि नहीं होता, दिष्ट नहीं होता, दृष्टि होता है, दृष्टि बोलेंगे इसको। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Clear friends, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। क्वेश्चन है मैं, क्वेश्चन क्या है? मैं पर या ऊपर, मैं पर या ऊपर कारक चिन्ह का प्रयोग किस प्रकार, किस कारक में होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है आपके कर्ता कारक, करण कारक, अधिकरण कारक या अपादान कारक। देखिए अपादान कारक की बात करें तो ये अलगाव के लिए आता है। किसके लिए? अलगाव के लिए। कर्ता कारक, करण कारक में साधन की बात करेगा। कर्ता कारक में किस पे? कर्ता पर प्रभाव पड़ेगा। लिंग वचन का जब हम देखेंगे तो वहाँ कर्ता का पर प्रभाव पड़ेगा। लेकिन अंदर की बात करें, बाहर की बात करें, नीचे ऊपर, मैं पर, इन सभी में आपका अधिकरण कारक होता है। क्या होता है? अधिकरण कारक। क्लियर है फ्रेंड्स? बहुत सारे स्टूडेंट ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, भाई इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाहुन ज्यों आए, पाहुन ज्यों आए हो गांव में शहर के, मेघ आए बड़े बन ठन संवर के। इस वाक्य में प्रयुक्त अलंकार पहचानिए। बताइए भाई इसमें अलंकार क्या होगा? पहला है उत्प्रेक्षा अलंकार, दूसरा है अतिशयोक्ति अलंकार, तीसरा है रूपक अलंकार और चौथा है व्यक्ति के व्यतिरेक अलंकार। बताइए इसका आंसर क्या होगा? देखिए उत्प्रेक्षा अलंकार की बात करें तो मनो, मानो, मनहु, इस तरीके से जन जानो मनहु ज्यों त्यों, अगर ये आते हैं तो आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो पाहुन ज्यों, तो क्या आ गया, ज्यों आ गया, यानी कि आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, कपूर का विदेशज क्या होगा? कपूर का, माफ कीजिए, कपूर शब्द है, तत्सम है, देशज है, विदेशज है, या फिर तद्भव है, कैसा है कपूर? देखिए कपूर का, कपूर को बोलते हैं कर्पूर संस्कृत में। तो जो शब्द संस्कृत से लिए जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, तत्सम कहते हैं। जो शब्द मूल रूप से जिनका स्रोत क्या होता है, संस्कृत होता है, उनको तत्सम कहा जाता है। लेकिन कपूर इसका क्या हो जाएगा, तद्भव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तद्भव। तो option number B is the right answer. चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ओ माय गॉड, मैथमेटिक्स से स्टार्ट हो चुकी है और लगाइए भाई साहब आंसर, आपका अब पता चलेगा, क्योंकि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जो मैथ का ही इंतजार कर रहे थे, सर मैथ के क्वेश्चन लेके आइए। आगे भाई मैथ के क्वेश्चन लगाइए आंसर, देखते हैं कौन कौन दे पाता है इसका आंसर। ठीक है भाई, लगाइए। पहला क्वेश्चन है, यदि पंद्रह आदमी आठ घंटे प्रतिदिन काम करके एक दीवार का दस दिनों में बनाते हैं तो केवल आठ आदमी कितने घंटे प्रतिदिन काम करके उस दीवार को दस दिन में बना देंगे? देखिए पंद्रह आदमी हैं, आठ घंटे काम करते हैं और दस दिनों में बना देते हैं, तो टोटल काम निकला है पंद्रह गुणे आठ गुणे दस बराबर आठ आदमी प्रतिदिन कितने घंटे, मान लो एक्स घंटे, और दस दिन आ, दस दिन में बना देंगे, तो इसका निकालना है कितने घंटे काम करके। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं, आठ से आठ कटा, क्लियर है फ्रेंड्स, आठ से कटा आठ, दस से कट गया दस, क्लियर है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई पंद्रह, तो फिफ्टीन आवर आपका राइट आंसर हो जाएगा। किस ऑप्शन में दे रखा है, option number B is the right answer, आपका पंद्रह घंटे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अब आया है ज़बरदस्त वाला सवाल तो अलजेब्रा का, लगाइए भाई, कितने स्टूडेंट लगा पाएंगे ये सबसे बड़ी बात है इस क्वेश्चन को। यदि A plus B, A plus one upon B बराबर one, B plus one upon C बराबर आपका क्या है वन है, तो आपको बताना है C plus one upon A किसके बराबर होगा। देखिए A plus one upon B, B plus one upon C, C plus one upon A निकालना है। देखिए ऐसे कभी पेयर बन जाए ए बी, बी सी और C A, A B B C C A, तो ये जिसके बराबर है ये भी उसके बराबर दे रखा है, तो ये भी उसी के बराबर होगा। तो ये अगर एक के बराबर है, ये भी अगर एक के बराबर है, तो ये भी क्या हो जाएगा, एक के बराबर ही हो जाएगा। तो आपका right answer option number C हो जाएगा, सी इसका सही जवाब होगा। चलिए फ्रेंड्स मैथमेटिक्स का अंतिम क्वेश्चन शायद होगा ये।
चलिए लगाइए आंसर। ए बी सी के मासिक वेतन दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। ए बी सी इनका मासिक जो वेतन दे रखा है वो दे रखा है आपका दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। यदि सी का मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से बारह हज़ार अधिक है, किसका मासिक वेतन? सी का मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से क्या है? बारह हज़ार अधिक है। तो ये कितना अधिक है यहाँ पर? तीन यूनिट, दो से पाँच कितना है? तीन यूनिट। तो तीन यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है? बारह हज़ार रुपया। एक यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है? चार तीन बारह, चार हज़ार रुपया। क्लियर है। बी का मासिक वेतन क्या है? तो बी के लिए बात करें तो बी कितना है? तीन यूनिट। तो तीन यूनिट ही निकालना था, तो तीन यूनिट कितना हो जाएगा? बारह हज़ार ही हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बारह हज़ार रुपया। चलिए मैथ के जीके के क्वेश्चन आ चुके हैं आपके सामने। पहला क्वेश्चन है, सूर्य मंदिर का निर्माण किसने कराया था? थोड़ा छोटे हो गए होंगे, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। चलिए ये हो गए आपके बड़े। क्लियर है फ्रेंड्स? लगाइए भाई इसका आंसर, कौन कौन लगा पाता है इसको तो देखने वाली बात होगी भाई। जीके के इन क्वेश्चंस को लगाइए आप लोग, सभी स्टूडेंट आंसर लगाएं ताकि पता चले आप कितना पढ़ रहे हैं। सूर्य मंदिर का निर्माण किसने कराया था? राजा नरसिंहदेव प्रथम ने करवाया था। माना जाता है तेरहवीं शताब्दी में बनाया गया था। मंदिर का निर्माण राजा नरसिंहदेव ने प्रथम ने बारह सौ अड़तीस से बारह सौ पचास ईस्वी के बीच पूर्वी गंग वंश में से किया था। मंदिर का निर्माण राजा द्वारा किया गया था, जबकि सामंत राय महापात्र इसके निर्माण के प्रभारी थे। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फुलवारी पेंटिंग भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो इसका जवाब सही है पंजाब से। फुलकारी या फुलवारी, जिसका शाब्दिक अर्थ फूल के काम में है, का पंजाब की संस्कृति में एक इतिहास है। चरखे से निकली कढ़ाई के इस शानदार शैली को ओढ़ना, ओढ़नी, शॉल, कुर्तियाँ और चुनरी पर बनाया गया है। गुजरे दिनों में कला को रचनात्मकता की पूरी स्वतंत्रता थी। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एन एच फोर्टी फोर कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से गुजरता है? तो बारह राज्यों से होकर गुजरता है। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी फोर बारह राज्यों जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक और तमिलनाडु से होकर गुजरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री ने सर्व शिक्षा अभियान शुरू किया है? तो मंत्री थे, प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी। कार्यक्रम के नेतृत्व का पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने किया था। इसका उद्देश्य दो हज़ार दस तक छः से चौदह वर्ष के बीच सभी बच्चों को शिक्षित करना है। संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो पंडित विजयलक्ष्मी पंडित थी। विजयलक्ष्मी पंडित जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की कौन थी? बहन थी। क्लियर है फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, न्यूक्लियस और कोशिका झिल्ली के बीच पाया जाता है, तो कोशिका द्रव्य पाया जाता है। सोलह बिट्स में कितने रंग होते हैं? तो पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस। और बंगाल गजट समाचार पत्र कब शुरू किया गया था? तो सत्रह सौ उन्यासी में। और मराठा अखबार की स्थापना की थी बाल गंगाधर तिलक ने। पित्तरस एक तरल पदार्थ है जो निकलता है जिगर या लीवर से। क्लियर है फ्रेंड्स? तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हाँ यार चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। NVS की तैयारी करने वाला प्रत्येक स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.